हेलो एवरीवन, हमारा नेक्स्ट चैप्टर है भारतीय संविधान के प्रमुख भाग। ठीक है, बाईस थे, अभी फ़िलहाल पच्चीस हैं और अब हम एक एक करके देखते हैं कौन कौन से हैं। हम्म, हम्म, हम्म। तो ठीक है, संघ राज्य क्षेत्र, ठीक है, संघ राज्य क्षेत्र भाग एक, ठीक है, नागरिकता भाग दो, मौलिक अधिकार भाग तीन और नीति निदेशक तत्व चार और मौलिक कर्तव्य चार का, ये एक साथ याद कर लीजिए, ठीक है। और अगर एक साथ ना भी हो तो कम से कम पहला दूसरा एक साथ कर लीजिए और बाकी के तीन एक साथ कर लीजिए। संघ राज्य क्षेत्र, ठीक है, पहले में हो गया, नागरिकता दूसरे में हो गया और इन तीनों को एक साथ कर लीजिए। मौलिक अधिकार थर्ड में, फिर चौथे में डीपीएसपी और चार का में मौलिक कर्तव्य, ये हो गया। फिर इन तीनों को एक साथ कर लीजिए याद। पाँचवें में क्या है, संघ है, छठे में राज्य है, सातवें में कुछ भी नहीं है और आठवें में संघ राज्य है, यानी कि यूटी। संघ राज्य कुछ भी नहीं और संघ राज्य, ठीक, यानी कि यूटी, ये हो गया। आगे आ जाइए, ठीक है, और इन तीनों को एक साथ कर लीजिए। नौ में क्या है, पंचायतें हैं, नौ क में क्या है, नगर पालिका है और नौ ख में क्या है, सहकारी समितियां हैं, ये हो गया। फिर अनुसूचित एवं जनजातीय क्षेत्र दस में हो गया, ये भाग हैं, ठीक है, याद रहे भाग में हैं। और उसके अलावा जो संबंध है संघ और राज्य का ग्यारह में है, तो संघ के एक कर लीजिए और राज्य को एक कर लीजिए, ठीक है, एक एक ग्यारह, ठीक। और बारहवीं में क्या है, वित्त है, वित्त संपत्ति संविदाएँ और वाद, तो वह से मतलब वित्त से याद रहेगा बारह में। तेरह में क्या है, व्यापार, भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार वाणिज्य एवं समागम, तो तेरह में व्यापार। चौदह में क्या है, सेवाएं, ठीक है, संघ और राज्यों के अधीन जो भी सेवाएं हैं चौदह में है। चौदह क में क्या है, अधिकरण है, ठीक। पंद्रह में क्या है, निर्वाचन है। सोलह में क्या है, कुछ विशेष उपबंध किया गया है, कुछ वर्गों के संबंध में कुछ विशेष उपबंध किया गया है। सत्रह में क्या है, राजभाषा है, भाषा सत्रह। अट्ठारह आपात, एक जैसा लग रहा है, अठारह आपात। उन्नीस प्रकीर्ण, बीस संशोधन, इक्कीस अस्थायी संक्रमणकालीन विशेष उपबंध, अस्थायी या संक्रमणकालीन एक कोई ले लीजिए, संक्रमणकालीन वर्ड ले लीजिए। और बाईस में क्या है, हिंदी वगैरह के बारे में है, संक्षिप्त नाम प्रारंभ में हिंदी प्राधिकृत वगैरह वगैरह, कुल मिला के हिंदी एक वर्ड याद रखेंगे, ठीक है। एक बार फिर से देख लेते हैं।
तो इन तीनों को एक साथ करिए। नौ में पंचायतें, नौ क में नगर पालिका और नौ ख में समी सहकारी समितियाँ। ठीक, उसके बाद दस में आ जाइए, ये अनुसूचित और जनजातीय क्षेत्र। फिर ग्यारह में आ जाइए, एक और एक ग्यारह, यानी कि संघ और राज्य के बीच संबंध। ठीक है, बारह में आ जाइए, वित्त। तेरह में आ जाइए, व्यापार। चौदह में और चौदह का एक साथ कर लीजिए, ये चौदह में सेवाएँ कर लीजिए और चौदह का में अधिकरण। पंद्रह में निर्वाचन। सोलह में विशेष उपबंध। ठीक है, सत्रह में भाषा। अट्ठारह में आपात। उन्नीस में प्रकीर्ण। बीस में संशोधन। इक्कीस में संक्रमणकालीन शब्द याद रहेगा और बाईस में हिंदी। ठीक है, आ जाइए आगे चलते हैं। ये हो गया हमारा। अब क्वेश्चन आंसर स्टार्ट करते हैं। भारतीय संविधान को कितने भागों में विभाजित किया गया है? तो ठीक है, ये तो सभी को पता है। ठीक है, अभी फ़िलहाल पच्चीस हो गए हैं, बाईस से पच्चीस हो गए हैं। पूछा है कौन सा सही नहीं है, तो देखिए नागरिकता तो दो में है, ठीक है। मौलिक अधिकार तीन में है, सही है। मौलिक कर्तव्य इसमें और इसमें डिफरेंस समझ में आ रहा है? जो ऊपर लिखा है, ये जो लिखा है वो छः है, सिक्स ए कर दिया है, जबकि जो है मौलिक कर्तव्य वो चार ए में है। ठीक है, और राज्य जो ये छः में है, राज्य छः में है। संघ, ठीक है, संघ, राज्य और आठवें में क्या था, यूटी, यूटी था। ठीक है, पाँच छः और सात में कुछ भी नहीं था। क्वेश्चन थर्ड, हमारे संघ के किस भाग में तीनों सोपान में पंचायत, पंचायत किसमें है? नौ में है, पंचायत नौ में है। रोमन वाला अगर ना याद होता हो तो कोई मतलब कोई शॉर्ट ट्रिक तो नहीं है ना, अब वो तो याद करना पड़ेगा। रोमन वर्ड्स जो है, जो रोमन संख्याएं उनको याद तो करना ही पड़ेगा। ये टेन है, ये नाइन है, ये इलेवन है। ठीक है, जो पंचायतें हैं वो तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे द्वारा चौबीस अप्रैल 1993, ये तारीख याद करनी है, रटनी है, क्योंकि ये पूछा जाता है। 24 अप्रैल 1993 से अंतर्स्थापित संविधान के भाग नौ में तीन सौ सोपानों में पंचायतें बनाने की परिकल्पना की गई है। तो इसमें अनुच्छेद दो सौ तिरालीस ख ठीक है कि खंड एक में कहा गया है कि प्रत्येक राज्य में ग्राम मध्यवर्ती जिला स्तर पर इस भाग के उपबंधों के अनुसार पंचायतों का गठन किया जाएगा। तथापि इसी अनुच्छेद के खंड दो के अनुसार मध्यवर्ती स्तर पर पंचायत का उस राज्य में गठन नहीं किया जाएगा जहाँ पे जनसंख्या जो है वो बीस लाख से कम होगी। ठीक है, ओके। दो आपको बलवंत राय मेहता समिति और अशोक मेहता समिति के बारे में पता होगा, सुना होगा उसके बारे में। ठीक है, तो बलवंत राय मेहता में तीन की बात की गई है, मतलब तीन खंड की बात की गई है, थ्री, तीन लेवल्स की बात की गई है स्तर की। और अशोक मेहता में नाइनटीन सेवेंटी सेवन का अशोक मेहता है और इसमें दो लेवल की बात की गई है। ठीक है, आगे आ जाइए। क्वेश्चन फोर पूछा है क्या सही है, तो संघ और राज्यों के बीच के बारे में बात कर रहा है, तो संघ को एक माना था और राज्य को एक माना था तो ग्यारह हो गया। ठीक है, अध्याय एक की बात है। अनुच्छेद कौन कौन से हैं, कहाँ से कहाँ तक, दो सौ पैंतालीस से दो सौ पचपन। ठीक है, और दूसरा क्या है, अध्याय दूसरों में दो सौ छप्पन से दो सौ तिरसठ क्या किस किस बारे में है, ये प्रशासनिक संबंधों के बारे में है। आ जाइए, इसमें मिलान करना है। आई थिंक ये बहुत बहुत इजी क्वेश्चन हो जाएगा, लेकिन फिर भी ट्राई कर मतलब कर लेते हैं। ठीक है, तो उपाधियों का अंत किसमें है, एक तो मूल अधिकार हो गया हमारा, ठीक है, ग्राम पंचायत का गठन, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, और इंडिया अर्थात भारत, ये हो गया। और छः से चौदह तक के बच्चों के लिए शिक्षा के अवसर अवसर जो है वो मौलिक कर्तव्य हो गया। एक बार यहाँ देख लीजिए, उपाधियों का अंत, मूल अधिकार है, ग्राम पंचायत, डीपीएसपी, छः से चौदह तक के बच्चों के लिए शिक्षा कर्तव्य में आता है, और इंडिया अर्थात भारत, संघ और उसका राज्य क्षेत्र। क्वेश्चन सिक्स पूछा है सही सुमेलित कौन सा है, तो मौलिक अधिकार तीसरे में है। ठीक है, मौलिक अधिकार किसमें है, तीसरे में है, भाग तीन में है। और संविधान का तीसरा भाग नागरिकता है, ये आपस में कन्वर्ट कर दीजिए, ऐसे कर लीजिए। और चौथा भाग चार क में क्या है, कर्तव्य है। ठीक है, चार क में क्या है, कर्तव्य है। और भाग पाँच में क्या है, भाग पाँच में क्या है, संघ से संबंधित है, संघ राज्य और संघ राज्य, मतलब अभी मैंने दिखाया था करके। फिफ्थ में संघ है, फिफ्थ में संघ है, सिक्स में राज्य है, सेवन में कुछ भी नहीं था और एट में यूटीज था।
बार बार रटने से ही होगा, ठीक है। क्वेश्चन सेवन क्या है? पूछा है कौन सा सुमेलित नहीं है, तो दो में नागरिकता है, सब पता है हमें, ठीक है। और संघ राज्य क्षेत्र आठवें में था, ये दिया है सात, ठीक है, फाइव सिक्स सेवन, ये फाइव हो गया, इसको फाइव पढ़ते हैं और साथ में दो और आ गया तो सेवन हो गया, तो ये गलत हो गया, सेवन ना होके ये एट होता तो सही होता, तो ये वाला क्वेश्चन, ये वाला हमारा ऑप्शन गलत हो जाएगा। नगर पालिकाएँ किसमें है? नौ ए में है। निर्वाचन किसमें है? पंद्रह में है। और ये आर ओ आर ओ दो हज़ार सोलह का भी क्वेश्चन है। आ जाइए नेक्स्ट, मिलान, ठीक है, हम्म, नौ, ठीक है, नौ का मूल कर्तव्य संघराज क्षेत्र, ठीक है, इसमें देखेंगे तो ज़्यादा सही समझ में आ जाएगा। देखिए नौ पंचायत, नौ का नगर पालिका, आठ संघराज्य क्षेत्र, चार का मूल कर्तव्य। कौन सा सही सुमेलित नहीं है? अधिकरण किसमें है भाई बताइए, अधिकरण किसमें है? चौदह क में, ठीक। देखिए पंचायत नौ में किस संविधान संशोधन से? तिहत्तरवें संविधान संशोधन 1992 और चौहत्तरवें संविधान संशोधन 1992, नौ नौ का जोड़ा गया है, नगर पालिकाएँ जोड़ा गया है। सहकारी समिति नौ ख में है, ठीक है। और सहकारी समिति में संविधान संशोधन कौन सा लगता है? नाइन्टी सेवनवा संविधान संशोधन लगता है, नाइन्टी सेवनवा संविधान संशोधन अधिनियम 2011, ठीक। और भाग दस में फिर क्या है? ये है अनुसूचित और अनुसूचित जनजाति क्षेत्र संबंधी प्रावधान है। और चौदह क में क्या है? अधिकरण, ट्रिब्यूनल बोलते हैं उसको। दसवें में क्या है? पंचायती राज व्यवस्था नौ में है। ग्यारहवा क्वेश्चन पंचायती राज के संबंध में नौ है, भाग नौ है। मिलान करना है। मौलिक अधिकार भाग तीन, मौलिक कर्तव्य चार क, संघ पाँच, आपात उपबंध अठारह, आपात अठारह। तेरह में क्या है? तेरहवां क्वेश्चन सुमेलित नहीं है पूछा है। महान्यायवादी किसमें है? सेवेंटी सिक्स अनुच्छेद है हमारा, भाग पाँच आ जाता है। भाग पाँच इसमें डायरेक्टली नहीं पूछा है। देखिए महान्यायवादी जो है वो संघ का पोर्शन हुआ ना, तो वो डायरेक्टली नहीं बताया है कि संघ किसमें है, ये पूछा है कि महान्यायवादी किसमें है। महान्यायवादी इसको याद करने के लिए आपको ये पता होना चाहिए कि महान्यायवादी संघ का पोर्शन है, आपको ये पता होना चाहिए कि कौन से अनुच्छेद में आता है, ठीक है। और अगर आप लिस्ट बनाना ना तो जो भी भाग हैं, जो भी प्रावधान हैं, उनके बगल में उनका अनुच्छेद ज़रूर लिख लीजिएगा, कितने से कितने तक का है। तो मूल कर्तव्य चार का राज्य छः में हो गया, ठीक है। और आदि जो सेवाएँ हैं वो हो गया चौदह में, ठीक है।
और ये क्या हो गया? दस ग्यारह बारह तेरह। तेरह में क्या था? व्यापार। तेरह में व्यापार। चौदह में आइए देख लेते हैं चौदहवां क्वेश्चन, डायरेक्ट इससे देखते हैं। देखिए पंद्रह में निर्वाचन है, ठीक है। सोलह में विशेष उपबंध है कुछ, सत्रह में राजभाषा हो गई भाषा, और अठारह में आपात हो गया। सोलह में क्या था? कुछ विशेष था। सोलह में कुछ विशेष था। अनुच्छेद देख लेते हैं, आ जाइए नेक्स्ट चैप्टर कर लेते हैं इसमें ही, बहुत छोटा सा चैप्टर था ये वाला। ये देखिए इसमें सारे अनुच्छेद नहीं दिए, जो मेन मेन है और इम्पोर्टेंट है वही दिए हुए हैं। तो पहले में अनुच्छेद में क्या आता है? संघ और उसका क्षेत्र, ठीक है। दूसरे में नए राज्यों के प्रवेश और स्थापना की बात कर रहे हैं। तीसरे में निर्माण की बात कर रहे हैं, ठीक है। वर्तमान राज्यों के क्षेत्रों और सीमाओं के नाम में परिवर्तन की बात कर रहे हैं। निर्माण और परिवर्तन की बात तीन में है और प्रवेश और स्थापना की बात दो में है, ठीक है। ये दो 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 वर्ड याद करने हैं, या दोनों में से कोई एक अनुच्छेद याद कर लीजिए तो याद हो जाएगा, अगला वाला क्लियर हो जाएगा। तो दूसरे का याद कर लीजिए, प्रवेश और स्थापना दूसरे में। पाँचवें में नागरिकता की बात की गई है। चौदह में विधि का, विधि के समान समक्ष समता की बात की गई है, इंपॉर्टेंट है ये, खुद भी दिख रहा होगा जो हाईलाइट किया है वो इम्पोर्टेंट है। पंद्रह में क्या है? धर्म, मूल, वंश, जाति, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर विभेद का को निषिद्ध किया गया, प्रतिषेध किया गया है इसको। सोलह में क्या है? लोक नियोजन के विषयों में अवसर की समानता की बात की गई है। सत्रह में अस्पृश्यता है। अठारह में उपाधियां हैं, मतलब उपाधियों का अंत है। उन्नीस में ये सबको पता होगा, वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में है, ठीक है। और बीस में क्या है? अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, बहुत ही ज़्यादा है। बीस इक्कीस तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये तो नॉर्मल लाइफ में भी सबको पता होनी चाहिए। इक्कीसवां प्राण दैहिक स्वतंत्रता की बात करता है, ठीक है। इक्कीस का क्या है? वो शिक्षा के अधिकार की बात करता है, कितने से कितने तक के बच्चों का? छः से चौदह तक के बच्चों को, ठीक है। अनिवार्य और निःशुल्क शिक्षा। बाईस बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण देता है। तेईस में मानव दुर्व्यापार और बलाश्रम, बलात् श्रम का निषेध की बात करता है, ठीक है। चौबीस में कारखाना, ये दोनों बच्चों से मतलब डायरेक्टली रिलेटेड है, और ख़ास करके चौबीस वाला तो बच्चों से ही है। कारखाना आदि में बच्चों के नियोजन का प्रतिषेध, ठीक है। पच्चीस में क्या है? पच्चीस से लेके पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस ऐसे करके ये ये धर्म वाले से रिलेटेड है, तो ठीक है। धर्म के अपाद रूप से मान्य और प्रचार प्रसार करने की बात करता है। पच्चीसवां। उनतीस में क्या है? अल्पसंख्यक हैं, ठीक है, उनके हितों की बात कर रहा है। बत्तीस वेरी इंपॉर्टेंट, सभी को पता होगा, संवैधानिक उपचार की बात कर रहा है।
थर्टी नाइन जो है, राज्यों द्वारा अनुसरणीय कुछ नीति तत्व हैं। थर्टी नाइन का वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, ये समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता की बात कर रहा है, रट लीजिए, समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता। चालीस में ग्राम पंचायत की स्थापना है, वेरी इंपॉर्टेंट। इकतालीस में इम्पोर्टेंट, ठीक है, कुछ दशाओं में काम, शिक्षा और लोक सहायता पाने का अधिकार है। तिरालीस ख में सहकारी समिति है, अगेन वेरी इंपॉर्टेंट। चौवालीस में यूनिफॉर्म सिविल कोड है, ये तो सबको पता होगा, ठीक है। पैंतालीस में आ जाइए, पैंतालीस में इम्पोर्टेंट है ये भी, छः वर्ष से कम आयु के बच्चों की बाल्यावस्था की देखभाल और शिक्षा के लिए, ठीक है, ये छः वाला सॉरी पैंतालीस वाला जो है वो बच्चों से रिलेटेड है। उम्र याद करना ज़रूरी है क्योंकि ये भी पूछता है, ठीक है, छः वर्ष से कम की बात कर रहा है, शिक्षा की और देखभाल की। अड़तालीस का वेरी इंपॉर्टेंट, पर्यावरण के संरक्षण से, संवर्धन से, वन तथा वन्य जीवों के संरक्षण की, की रक्षा की बात की गई है। पचास इम्पोर्टेंट है, कार्यपालिका पालिका और न्यायपालिका के पृथक्करण की बात की गई है। जो जहाँ जिस वर्ड को मैं हाईलाइट कर रही हूँ ना, अगर आप उस वर्ड को सिर्फ पकड़ लीजिएगा तो आपको ध्यान में आ जाएगा, ठीक है, कि सिर्फ इतना अगर एक मतलब बहुत शॉर्ट में बनाना हो, एक छोटे से लिस्ट बनाइए बहुत शॉर्ट में और पूरा मत लिखिए, ठीक है, पृथक्करण वर्ड डाल दीजिए, वो आपको याद आ जाएगा, आप रिवाइज़ करेंगे तो वो याद आ जाएगा। इक्यावन में अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की बात करते हैं, ठीक है, और इक्यावन का में क्या मूल कर्तव्य है, ठीक। बावन में राष्ट्रपति है, पचपन में निर्वाचन की बात की गई है राष्ट्रपति के, फिफ्टी सेवन में पुनर्निर्वाचन की बात की गई है। अब ये राष्ट्रपति वाले हैं, ठीक है, यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है, राष्ट्रपति बावन से लेके सिक्सटी वन तक, बीच बीच में कई सारे छूटे हुए हैं लेकिन कोई बात नहीं, जो जितना दिया है उतना देख लेते हैं। फिफ्टी एट में राष्ट्रपति पद की योग्यता की बात की गई है, साठ में शपथ की, साठ में शपथ, ठीक है। देखते हैं हमारे राष्ट्रपति कोई बहुत यंग नहीं होता है ना, ठीक है, तो साठ में शपथ, ठीक है, तो एक बस ट्रिक है कि साठ में शपथ। और सिक्सटी वन में क्या है, राष्ट्रपति पर चलाई गई महाभियोग की प्रक्रिया, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, महाभियोग शब्द बहुत अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो सिक्सटी वन में महाभियोग। अभी साठ में हमने शपथ ली और इकसठ में महाभियोग बता दिया कि भैया गलती किए तो गए, ठीक। छाछठ में उपराष्ट्रपति पे आ जाइए। अब सिक्सटी सिक्स में क्या है, उपराष्ट्रपति निर्वाचन की बात कर रही है। और सत्तर में क्या है, अन्य आकस्मिकताओं में राष्ट्रपति के कृत्यों का निर्वहन की बात की गई है। बहत्तर में क्षमा आदि के मामले में बात की गई है, राष्ट्रपति की शक्ति के बारे में बात की गई है इसमें, क्षमा और वगैरह जो भी शक्तियाँ होती हैं। सेवेंटी थ्री में संघ की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार की बात की गई है, संघ की कार्यपालिका शक्ति सेवेंटी थ्री में। सेवेंटी फोर में राष्ट्रपति को सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद, ठीक है, राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद को हाईलाइट कर लीजिएगा। सेवेंटी फाइव में ये प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह से करेगा। ठीक है, नियुक्ति की बात की गई है इसमें प्रधानमंत्री की और उसके आस आसपास जितने मंत्री हैं उनकी नियुक्ति की बात पचहत्तर एक में की गई है। आ जाइए आगे क्या है, छिहत्तर में महान्यायवादी है और सेवेंटी नाइन में संसद के गठन की बात की गई है, संसद के गठन की बात की गई है। अस्सी, ये सब एक साथ कर लीजिए, दो तीन ऐसे जो हैं सब साथ में कर लीजिए। सेवेंटी नाइन में संसद का गठन है, एट्टी में राज्यसभा की संरचना है, सॉरी एट्टी में राज्यसभा है, एट्टी वन में लोकसभा है, एट्टी थ्री एक में राज्यसभा एक स्थायी सदन है, चौरासी में संसद की सदस्यता है। ठीक है, संसद की सदस्यता की चौरासी में बात की गई है और पचासी में संसद के सत्र सत्रावसान विघटन की बात की गई है। चौरासी में क्या बात की गई है? संसद की सदस्यता की बात की गई है। पचासी में क्या की गई है? ये सत्र के संसद के सत्र के सत्रावसान और विघटन की बात की गई है। सौ एक में क्या है? लोकसभा अध्यक्ष द्वारा अपना निर्णायक मत, ठीक है, का प्रयोग किया जाएगा। जैसे टाई हो जाता है ना कई बार पक्ष और विपक्ष फिफ्टी फिफ्टी कर लिया तो मान लीजिए क्या होगा, अब तो लोकसभा के अध्यक्ष डिसाइड कर लेंगे जो उनको देना है दे देंगे वोट। ठीक है, एक सौ आठ में क्या है? संयुक्त बैठक की बात की गई है। एक सौ नौ में क्या है? धन विधेयक के बारे में बताया गया है। एक सौ दस में फिर से धन विधेयक की परिभाषा की बताई गई है इसके बारे में। एक सौ बारह में तो सभी को पता होगा वार्षिक वित्तीय विवरण है। एक सौ सत्रह में वित्तीय विधेयकों के बारे में विशेष उपबंध है। ठीक है, ये दोनों एक साथ कर लीजिएगा। और एक सौ बाईस में न्यायालयों द्वारा संसद की कार्रवाई की जांच न किया जाना, ठीक है, ये हो जाएगा एक सौ बाईस में। और एक सौ तेईस में क्या है? अध्यादेश की बात की गई है। ठीक, आगे आ जाइए। एक सौ चौबीस में न्याय उच्चतम न्यायालय की बात की गई है। ठीक है, एक सौ उनतीस में अभिलेख न्यायालय, उच्चतम न्यायालय का अभिलेख न्यायालय होना। एक सौ सैंतीस में क्या है? पुनर्वलोकन रिव्यू की शक्ति दी गई है, उच्चतम न्यायालय की बात हो रही है यहाँ पे। ठीक है, उच्चतम न्यायालय एक साथ कर लीजिए जितने भी हैं। और फिर वन फोर्टी थ्री में क्या है? उच्चतम न्यायालय से परामर्श के करने की राष्ट्रपति की शक्ति है, परामर्श। ठीक है, और वन फोर्टी एट में कैग है। ठीक है, कैग कर लीजिए। एक सौ पचपन में राज्यपाल है। एक सौ इकसठ में क्षमा की बात की गई है, क्षमा कौन करेगा? राज्यपाल करेंगे। एक सौ बासठ में राज्य की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार है, राज्य में आ गए हम लोग। ठीक है, ये सब तो अभी ऊपर के देखे होंगे, जो जो नंबर्स छोटे वाले हैं, स्मॉल नंबर्स हैं, यानी कि सेवेंटी टू और ये सब, तो वो राष्ट्रपति की बात करते हैं। और जैसे जैसे नंबर बढ़ते जाते हैं वो राज्यपाल की बात कर रहे हैं। एक सौ इकसठ में मतलब डेढ़ सौ से ऊपर है, डेढ़ सौ में, डेढ़ सौ के आसपास राज्यपाल शुरू हो जाता है, एक सौ पचपन मान लीजिए, ठीक है। फिर एक सौ बासठ से हम कहाँ थे कि राज्य की कार्यपालिका शक्ति के विस्तार के बारे में बात कर रहे थे। एक सौ चौंसठ में क्या है, राज्यपाल द्वारा मुख्यमंत्री की नियुक्ति। अभी एक राज्यपाल जो काम राष्ट्रपति कर रहा था वही काम राज्यपाल कर रहा है, एक सौ चौंसठ एक में, ठीक है, कि वो मुख्यमंत्री की नियुक्ति कर रहा है और उसके आसपास के मंत्रियों की नियुक्ति कर रहा है मुख्यमंत्री की सलाह पे। एक सौ पैंसठ में क्या है, राज्य का महाधिवक्ता, ठीक है, न्यायवादी हमने देख लिया था, ठीक है, और ये एक सौ पैंसठ में क्या है, महाधिवक्ता है। फिर उसके बाद वन सिक्सटी नाइन में क्या था, राज्यों के विधान परिषदों का साधन या फिर सृजन, ठीक है, one sixty nine. One seventy four में क्या है, राज्यपाल द्वारा राज्य विधानमंडल के समय समय पर सत्र बुलाने और विघटित करने वगैरह की बात की गई है एक सौ चौहत्तर में। दो सौ में क्या है, राज्यपाल द्वारा विधेयकों पर अनुमति देना या अनुमति रोक लेना, राष्ट्रपति के विचार के लिए आरक्षित कर लेना, ठीक है, ये सारे राज्यपाल वाले एक साथ कर लीजिएगा। दो सौ तक आ गए हैं। अब राज्यपाल क्या कर रहा है दो सौ में कि राष्ट्रपति की अनुमति के लिए विधेयक वगैरह रोक रोक के रखा हुआ है कि भैया आप जो बताओगे वही करेंगे। दो सौ एक में क्या है, राष्ट्रपति के विचार के लिए आरक्षित विधेयक, ठीक। और दो सौ तेरह में क्या है, ये तो सबको पता होगा कि विधानमंडल के विश्रांति काल में राज्यपाल के अध्यादेश जारी करने की शक्ति दो सौ तेरह में है। आगे आ जाइए, राष्ट्रपति वाला कितने में था, एक सौ तेईस में था, ठीक है, और राज्यपाल वाला कितने में है, दो सौ तेरह में है। दो सौ चौदह की में बात कर रहा है उच्च न्यायालय की, ठीक। दो सौ पंद्रह में है उसी का उच्च न्यायालय का अभिलेख न्यायालय होना। दो सौ सोलह में उच्च न्यायालय के गठन की बात कर रहा है। दो सौ सत्रह में क्या है, जो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति और उसके पद की शर्तें वगैरह हैं। दो सौ उन्नीस में क्या है, शपथ है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की बात हो रही है, देखिए, ठीक है, दो सौ चौदह से लेके ये भी ठीक है, यहाँ तक हो गया, ठीक है। फिर दो सौ छब्बीस, I hope सबको पता हो, रेटों की बात कर रही है। दो सौ छब्बीस जो हाई कोर्ट रेट जारी करता है उसकी बात है। और दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक ही उच्च न्यायालय होगा, उसकी बात किसमें की गई है, दो सौ इकतीस में की गई है। दो सौ वाले कुछ कुछ मोटा मोटा याद रहेगा तो भी काम चल जाएगा, ठीक है, कि दो सौ चौदह से लेकर दो सौ इकतीस के बीच में उच्च न्यायालय की बात की गई है, ठीक है। फिर दो सौ तैंतीस में क्या है, जिला न्यायाधीश की नियुक्ति है। और टू थर्टी नाइन में संघ राज्य क्षेत्रों का प्रशासन है, यूटीज़ की बात की गई है टू थर्टी नाइन में, टू थर्टी नाइन, ठीक। आ जाइए आगे आ जाइए, ये देख लीजिए अब क्या है, टू थर्टी नाइन क क, ठीक है, दिल्ली के संबंध में विशेष उपबंध वगैरह है, दिल्ली के संबंध में कि विशेष उपबंध है। दो सौ इकतालीस में क्या है, संघराज क्षेत्रों के लिए उच्च न्यायालय है। दो सौ तिरालीस का, अब ये देखिए ग्राम पंचायत है, पंचायत है, पंचायत पंचायत पंचायत, ये भी पंचायत, फिर यहाँ से नगर, नेक्स्ट नगर पालिका। तो दो सौ तिरालीस का में ग्राम सभा है, फिर उसके बाद पंचायतों का गठन है ख में, ग में संरचना की बात की गई है, घ में आरक्षण की बात की गई है और झ में पंचायतों के वित्तीय मामलों पर सिफारिश करने के लिए राज्यों द्वारा वित्त आयोग गठित करने की प्रावधान, किसमें, झ में, टू फोर्टी थ्री झ में। ट में क्या है, निर्वाचन की बात की गई है और थ में क्या है, अब यहाँ से हो गया, ये चालू हो गया हमारा नगर पालिका, ठीक है, ये दो में ही बताया है बस, आ, वैसे और भी है लेकिन इसमें दो ही बताया है। टू फोर्टी थ्री थ जो है वो नगर पालिका के गठन की बात करता है और य का की बात करता है निर्वाचन की, ठीक है। अब टू फोर्टी थ्री य घ तो जिला योजना के लिए समिति की बात की गई है। य झ की बात करिए तो सहकारी समितियों का निगमन की बात की गई है। पेशेंसली बस सुनते रहिए, ठीक है, वो धीरे धीरे याद होगा, अभी तो तुरंत नहीं याद होगा, लेकिन कुछ चीज़ें अगर मतलब दिमाग में रह गई तब भी कुछ ना कुछ तो याद हो ही जाएगा, ठीक है। हैव पेशेंस. 249 पे आ जाइए। राज्य सूची के विषय के संबंध में राष्ट्रहित में विधि बनाने की संसद की शक्ति की बात की गई है। राज्य सूची 249 में संसद की ये शक्ति है कि अगर राष्ट्र के हित में राज्य के सूची पे कोई विषय, कोई कानून बनाना है तो वो बना सकता है। दो सौ तिरपन पे आ जाइए, अंतर्राष्ट्रीय करारों को प्रभावी करने के लिए विधान, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय की बात की गई है। दो सौ बासठ में ये तो पता होगा ट्रिब्यूनल जो नदियों का जो ट्रिब्यूनल बनता है वो वाला है। अंतर्राज्यीय नदियाँ, नदी दोनों के जल संबंधी विवादों का, ठीक है, ये वर्ड पकड़ लीजिए। फिर उसके बाद 263 में अंतर्राज्य परिषद के संबंध में उपबंध है। दो सौ छाछठ में क्या है, भारत के और भारत और राज्यों के संचित निधियों और लोक लेखा के बारे में प्रावधान है। लोक लेखा वर्ड याद कर लीजिए। 267 में सबको पता होगा कंटिजेंसी फंड या आकस्मिकता निधि की बात की गई है। 280 में फाइनेंस कमीशन की बात की गई है। 300 का में क्या है, विधि के प्राधिकार के बिना व्यक्तियों को संपत्ति से वंचित ना किया जाए, ठीक है, संपत्ति के बारे में कुछ बताया गया है 300 का में। 312 में अखिल भारतीय सेवाएं हैं। 315 में संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग है। ओके, आगे हैं 324 में क्या है, निर्वाचन आयोग है, ठीक है। 326 में क्या है, वयस्क मताधिकार वगैरह की बात की गई है। कहाँ पे, लोकसभा और राज्य विधानसभाओं के लिए निर्वाचन का वयस्क मताधिकार के आधार पर होना, ठीक है। आ जाइए 330 में, इसमें क्या है? लोकसभा में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के लिए सीटों का आरक्षण किया गया है। ठीक है, लोकसभा में लोकसभा में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति सीटों का आरक्षण। तीन सौ इकतीस में क्या है? लोकसभा में अंत आंग्ल भारतीय समुदाय का प्रतिनिधित्व जिसे कैंसिल कर दिया गया एक सौ चारवें संविधान संशोधन अधिनियम 2019 द्वारा। ठीक? अच्छा अब एक सौ चारवां संविधान संशोधन अधिनियम फिर इम्पोर्टेंट हो जाता है। क्यों? क्योंकि अधिनियम है 2019 का है। आ जाइए, आगे चलते हैं। थ्री थर्टी टू में क्या है? राज्यों की विधानसभाओं में विधानसभाओं में अनुसूचित जनजाति और जातियों के लिए स्थानों का आरक्षण। ठीक है, अब विधानसभा वर्ड याद रख लो। ठीक है, बात वही है, बाकी के लिए स्थान आरक्षण की बात की गई है। तीन सौ तैंतीस में क्या है? फिर से विधानसभाओं में भी वही आंग्ल भारतीय वाली बात हो जाती है, जिसे निष्प्रभावी कर दिया गया एक सौ चारवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा। ठीक, अब आ जाइए इंपॉर्टेंट वाले पे, हाईलाइटेड है। थ्री थर्टी एट में क्या है? राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग, थ्री थर्टी एट राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग यानी कि एससी आयोग, ठीक है, एसटी आयोग। ख में क्या है? पिछड़े वर्गों के लिए राष्ट्रीय आयोग, ओबीसी आयोग कर लीजिए इसको, ठीक है। और 340 में क्या है? पिछड़े वर्गों की दशाओं के अन्वेषण के लिए आयोग की नियुक्ति, ठीक है। 343 हिंदी और देवनागरी लिपि की बात की गई है, ठीक है। संघ की संघ की जो राजभाषा होगी हिंदी होगी और लिपि देवनागरी देवनागरी होगी। Three thirty three forty four में क्या है? राजभाषा आयोग की बात की गई है। 350 क में क्या है? प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा की सुविधाएँ, प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा। 350 ख भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के लिए विशेष प्राधिकारी, ठीक। तीन सौ बावन में बताने की ज़रूरत नहीं है मुझे लगता है, युद्ध और बाह्य आक्रमण, सशस्त्र विद्रोह, तीन, ये तीन वर्ड याद रखना है, ठीक है। युद्ध, बाह्य आक्रमण, सशस्त्र विद्रोह। आंतरिक अशांति नहीं है, वो ख़त्म कर दिया गया है। थ्री फिफ्टी सिक्स क्या है? राज्यों में विधान संविधान तंत्र के फेल हो जाने पे जो भी मतलब कुल मिला के पता होगा क्या करना होता है वगैरह वगैरह। थ्री थ्री सिक्सटी में क्या है? वित्तीय आपातकाल की बात कर रही है, ठीक है। राष्ट्रपति शासन ये थ्री फिफ्टी सिक्स वाला है, ठीक है, थ्री फिफ्टी सिक्स। और और थ्री फिफ्टी टू के लिए क्या क्या यूज़ किया जाता है? राष्ट्रीय आपात। और थ्री सिक्सटी एट में तो सबको पता होगा, संविधान संशोधन की प्रक्रिया के बारे में बताया गया है, ठीक। आ जाइए फर्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में कितने अनुच्छेद हैं? तो अभी तो फ़िलहाल चार सौ तक पहुंच गए, उससे ज़्यादा ही पहुंच गए हैं, ठीक है, चार सौ पैंसठ वगैरह पहुंच गए हैं। भाग कितने हैं? बाईस हैं, जो अब बढ़ के पच्चीस हो गए हैं। अनुसूचियाँ देख लिया, आठ अनुसूची थी स्टार्टिंग में, ठीक है, जो अब बढ़ के बारह हो गई है।
क्वेश्चन सेकंड, अनुच्छेद 395 थे, ठीक है, पूछा आरंभ में, तो आरंभ में 395 थे। क्वेश्चन थर्ड पूछा है, हमने सब देख लिया, ठीक है, 395 कर लीजिए, बारह अनुसूचियाँ कर लीजिए, या फिर वैसे ये डिपेंड करता है, ठीक है, गवर्नमेंट क्या मानती है, क्योंकि बारह अनुसूचियाँ तो हो चुकी हैं, लेकिन ये भी है कि अनुच्छेद भी बहुत सारे हो गए हैं। थ्री नाइन्टी फाइव तो सबसे पहला स्टार्टिंग वाला है, अब तो बहुत ज़्यादा हो गए हैं। मूल पूछा है, मूल में कितने थे, तो बाईस भाग थे, ठीक है, आठ अनुसूची थी, थ्री नाइन्टी फाइव अनुच्छेद थे। सेम क्वेश्चन है रिपीटेड में। क्वेश्चन सिक्स, ये अच्छा क्वेश्चन मुझे लगा क्योंकि ये इसमें अनुच्छेद और भाग दोनों मिक्स करके दे दिया है, ठीक है। नागरिकता भाग दो में है, ठीक है, राज्यों के गठन की बात की गई है तो अनुच्छेद तीन में है। मौलिक अधिकार की बात बात की गई है भाग तीन में है, और प्रशासनिक अधिकरण थ्री ट्वेंटी थ्री ए में है। इसमें देख लीजिए, राज्यों का गठन अनुच्छेद तीन, नागरिकता भाग दो, मौलिक अधिकार भाग तीन, प्रशासनिक अधिकरण तीन सौ तेईस ए। सातवां क्वेश्चन है, राष्ट्रपति के सिफारिश के बगैर कोई विधेयक जो कर लगाता है विधायिका में नहीं रखा जा सकता, आ, किस अनुच्छेद में आता है? तो भैया ये आता है 117 में। क्या कह रहा है कि अनुच्छेद 110 एक क से च में उल्लिखित कर संबंधी प्रावधान अर्थात कर अधिरोपण करने वाला विधेयक या संशोधन राष्ट्रपति की सिफारिश से ही पुनर्स्थापित या प्रस्तावित किया जाएगा, अन्यथा नहीं। ऐसा उपबंध करने वाला विधेयक राज्यसभा में पुनर्स्थापित नहीं किया जाएगा, राज्यसभा में नहीं किया जाएगा, लोकसभा में कर सकता है, ठीक है। क्वेश्चन एट, वित्त विधेयकों के बारे में विशेष उपबंध, वित्त विधेयक किसमें है? 117, ठीक है, वित्त विधेयक 117। तो बाकी सब में क्या है? 123 में तो हमने देख लिया, अध्यादेश है, राष्ट्रपति की अध्यादेश जारी करने की शक्ति है। 121 में क्या है? उच्चतम न्यायालय का आ, या उच्च न्यायालय के किसी न्यायाधीश द्वारा कर्तव्य निर्वहन में किए गए आचरण के संबंध में संसद में कोई चर्चा नहीं होगी, ये बात है, ठीक है। और 119 में क्या है? संसद में वित्तीय कार्य संबंधी प्रक्रिया विधि के बारे में है, ठीक है। थोड़ा फास्ट कर रही हूँ क्योंकि ये चीज़ें आपको मुझे जब तक हम मतलब डेली बेसिस पर रटेंगे नहीं वो याद नहीं होगा। मैं यहाँ पर कितना भी स्लो कर लूँ, याद करने के लिए खुद एफर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। किस अनुच्छेद के अंतर्गत अखिल भारतीय सेवाओं की बात की गई है? 312। तो बाकी सब में क्या है आगे देखेंगे, ठीक है। फ़िलहाल इस अनुच्छेद के अनुसार इसमें क्या है कि यदि राज्यसभा ने उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों के कम से कम दो तिहाई बहुमत से समर्थित संकल्प से यह घोषित किया गया है कि राष्ट्रहित में ऐसा करना आवश्यक है, तो संसद विधि द्वारा अखिल भारतीय सेवाओं के सृजन की बात करती है, ठीक है। तो दो तिहाई वाला बहुमत याद रखिएगा, राज्यसभा वाला, ठीक। आगे आ जाइए, क्वेश्चन टेन, सही सुमेलित बताना है।
तो हम, हमें पता है कि निर्वाचन आयोग जो है वो तीन सौ चौबीस में है। तो सर्वोच्च न्यायालय किसमें है? एक सौ चौबीस में है। ठीक है। और क्या क्या है? तीन सौ अट्ठारह में क्या आता है? तीन सौ अट्ठारह में क्या आता है? ये लोक सेवा आयोग के सदस्यों के कर्मचारियों की सेवा शर्तों के बारे में बताया गया है इसमें। ठीक है, ये तीन सौ अट्ठारह हो गया। उसके अलावा निर्वाचन आयोग तीन सौ चौबीस, ठीक है। संघ लोक सेवा आयोग की बात किसमें की गई है? तीन सौ पंद्रह में की गई है। तो थ्री थर्टी टू में क्या है? थ्री थर्टी टू में विधानसभा में जो अनुसूचित जाति हैं उनसे और अनुसूचित जनजाति हैं उनके बारे में स्थानों में आरक्षण की बात की गई है। महाधिवक्ता किसमें है? तो वन सिक्सटी फाइव में है, ठीक है। और थ्री फिफ्टी वन में क्या है? हिंदी भाषा की बात की गई है। ठीक हो गया। अब आ जाइए क्वेश्चन ग्यारह। सही सुमेलित नहीं है। देखिए, जो पृथक्करण की बात की गई थी न्यायपालिका और कार्यपालिका के, वो अनुच्छेद पचास में है, ठीक है, फोर्टी एट में नहीं है। तो फोर्टी एट में क्या है? फोर्टी एट में पर्यावरण के बारे में है। और क्या सही है ये देख लीजिए। थर्टी नाइन ए में क्या है? समान न्याय एवं निःशुल्क विधिक सहायता की बात कर रहे हैं। चालीस में ग्राम पंचायतों के गठन की बात कर रहे हैं। चवालीस में तो खैर अभी सभी को पता होगा चवालीस में क्या है, समान नागरिक संहिता है। सॉरी गड़बड़ कर दिया मैंने। अड़तालीस में जो है वो कृषि और पशुपालन है, कृषि और पशुपालन है, ना कि पर्यावरण, ठीक है। अड़तालीस में कृषि और पशुपालन है। क्वेश्चन ट्वेल्व देख लीजिए। एक सौ चौबीस में क्या है? उच्चतम न्यायालय की बात कर रहे हैं। एक सेकेंड, अच्छा संघीय न्यायपालिका लिखा है तो ठीक है। एक सौ चौबीस में संघीय न्यायपालिका है, पाँच में नागरिकता है, ठीक है। और थ्री फिफ्टी टू में आकस्मिकता, आकस्मिक जो प्रावधान है तीन सौ, दो सौ पैंतालीस में विधि, विधायी शक्तियों के वितरण की बात की गई है। ये बिल्कुल सही है, आपस में सब सामने सामने लगे हुए हैं, ठीक है। और कुछ ऐसा है जो बताने वाला है। अच्छा, यहाँ पे एक शब्द दिया हुआ है, आकस्मिक प्रावधान की बात की गई है। देखिए, जो आकस्मिक वर्ड है उसको इंग्लिश में कहते हैं कंटिजेंसी, लेकिन जो इमरजेंसी है उसको बोलते हैं आपातकालीन, ठीक है। तो वो यही कह रहा है कि आकस्मिक प्रावधान की जगह आपातकालीन होना चाहिए वहाँ पे। और कंटिजेंसी फंड मतलब कंटिजेंसी वर्ड यहाँ पे गलत है, यानी आकस्मिक वर्ड नहीं होना चाहिए, बस इतनी सी बात है, बाकी सब सही था। मिलान करना है, ठीक है। और समानता का अधिकार चौदह में दिया गया है, ठीक है। और थ्री सिक्सटी एट में संशोधन की प्रक्रिया की बात की गई है। छत्तीस जो है वो डीपीएसपी से रिलेटेड है और चौहत्तर जो है वो मंत्री परिषद से रिलेटेड है। एक बार यहाँ देख लीजिए। चौदह समानता की बात कर रहा है, छत्तीस से इक्यावन डीपीएसपी है, चौहत्तर मंत्रिपरिषद है, थ्री सिक्सटी एट संशोधन की बात करता है। क्वेश्चन फोर्टीन, समानता का अधिकार चौदह में है, ठीक है। अगर दो तीन भी याद है, मतलब दो याद है तब भी ठीक है, याद हो जाएगा, ठीक है। और नए राज्यों को शामिल करने वाली बात दो में है, और राष्ट्रपति का विधेयक को अनुमति 111 में है, और गिरफ्तारी से निरोध वाली बात 22 में की गई है, ठीक है। क्वेश्चन पंद्रह में क्या है, एक सेकेंड, डायरेक्ट यहाँ से देख लीजिए। देखिए क्या है, चौवन में क्या है, राष्ट्रपति के निर्वाचन की बात की गई है। पचहत्तर में मंत्रिपरिषद है, ठीक है, मंत्री और उसकी परिषद है। 155 में राज्यपाल की नियुक्ति की बात की गई है। एक में मुख्यमंत्री की नियुक्ति की बात की गई है, और, और, और राज्य विधानसभाओं की संरचना 170 में है, ठीक है। धीरे धीरे याद हो जाएगा, काफ़ी कुछ हो भी गया होगा। अब आ जाइए इसमें, इसमें भी मिलान करना है। इस पूरे सब कुछ में मुझे ये वाला क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग लगा, मतलब बहुत नहीं, ठीक ठाक इंटरेस्टिंग है कि इसमें सब में हटाने की बात की गई है, किसी ना किसी को हटाने के, स्पीकर को हटाना है, इनको हटाना, उनको हटाना, फलाना लिखना। तो स्पीकर को हटाने की बात की गई है तो चौरानवे में है, ठीक है। राज्यसभा में जो भी उपसभापति को हटाना है तो वो नब्बे की बात की गई है। इकसठ में उपराष्ट्रपति पे महाभियोग की बात की गई है, और सिक्सटी सेवन ख में उपराष्ट्रपति पर हटाने, उसको हटाने की बात की गई है। सिक्सटी सेवन ख उपराष्ट्रपति, ठीक है, सिक्सटी वन राष्ट्रपति पे महाभियोग, चौरानवे स्पीकर और नब्बे राज्यसभा के उपसभापति को हटाने की बात की गई है। यहाँ पे आ जाइए, ठीक है, हमें निर्वाचन का पता है, 324 में निर्वाचन है, ठीक है, और 330 वाले में लो ये चौथा वाला इसका ऑप्शन हो जाएगा, यानी कि 330 का चौथा ऑप्शन हो जाएगा। लोकसभा वगैरह में जो भी अनुसूचित जाति जनजाति है उनके आरक्षण की बात की गई है। 320 में ये प्राधिकरण वाली बात है, नहीं लोक सेवा आयोग वाली बात है। 320 में, 320 में लोक सेवा आयोग के कार्यों की बात है, ठीक है, और 323 में प्रशासनिक अधिकरण, 323 प्रशासनिक अधिकरण। आ जाइए, वित्त आयोग 280, कोई शक? संविधान संशोधन 368, 368 वित्त वाला वित्तीय आपात और अखिल भारतीय सेवाएँ, वित्तीय आपात अखिल भारतीय सेवाएँ। यहाँ पे देख लीजिए, संविधान संशोधन 368, वित्त आयोग 280, आपात वित्तीय आपात 360 और अखिल भारतीय सेवाएँ 312, ठीक है। क्वेश्चन 19, वित्त आयोग, ठीक है, जो आता है सबसे पहले उसे 280, और प्रशासनिक अधिकरण 323 ए, लोक से संघ लोक सेवा आयोग ये होता है 315 में, और ये जो कैग वाली है, ठीक है, कैग 148 में है।
बीसवां क्वेश्चन पूछा है सही सुमेलित नहीं है तो अंतर्राज्यीय परिषद की बात की गई है, तीन सौ तिरसठ में है, वित्त आयोग दो सौ चालीस, दो सौ अस्सी में है, प्रशासनिक अधिकरण तीन सौ तेईस क में है, संघ लोक सेवा आयोग तीन सौ पंद्रह में है। मतलब इसमें सब कुछ सही है, ठीक है। मूल्यांकन से बाहर कर दिया गया था भाई इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन ट्वेंटी वन आ जाइए, तो सत्रह में है वो जो है अस्पृश्यता की बात करता है, सत्रह अस्पृश्यता की। सेवेंटी एट राष्ट्रपति के बारे में है कि जानकारी देने के संबंध में जो प्रधानमंत्री के कर्तव्य हैं उसकी बात की गई है। फिर वन नाइन्टी टू में राज्य विधानमंडलों के सदस्यों के निर्भरताओं से संबंधित प्रश्न की बात की गई है, ठीक है, राज्य विधानमंडल। और तीन सौ बावन में क्या है, आपातकालीन स्थिति की बात की गई है। आगे आ जाइए, बाईसवां क्वेश्चन है, ठीक है। इसे डायरेक्ट इससे देखते हैं, याद करना आसान रहेगा, ठीक है। देखिए 215 में उच्च न्यायालय के अभिलेख न्यायालय होने की बात की गई है। 222 में क्या है, 22 में ट्रांसफ़र की बात की गई है एक उच्च न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय में। जब दो बार उच्च न्यायालय है ना, एक बार यहाँ उच्च न्यायालय, एक बार उच्च न्यायालय, तो दो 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 करके ऐसे इनका दो खत्म ही नहीं हो रहा है, तो दो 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 इससे याद रहेगा, ठीक है। विशेष रिट जारी करने की मतलब उच्च न्यायालय की जो शक्ति है 226 में है, और 227 में क्या है, सभी न्यायालयों के अधीक्षण की उच्च न्यायालयों की शक्ति, ठीक है। सब तो नहीं याद होगा, लेकिन दो तो याद हो ही गया है, एक तो एक न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय में ट्रांसफ़र दो दो करके, और 226 याद हो जाएगा कि विशेष रिट के बारे में आर्टिकल थर्टी टू है, ठीक है, और एक ये है टू ट्वेंटी सिक्स, ठीक है, एक साथ पढ़ा जाता है इसको। खैर आगे चलते हैं। केंद्र शासित प्रदेशों के लिए उच्च न्यायालय का प्रावधान किया गया है, ठीक है। यूटीज़ के लिए उच्च न्यायालय कितने में है, 241 में है। तो बाकी सब में क्या है, देखिए 239 में संघ राज्य क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में बात की गई है। 240 में है कुछ संघ राज्य क्षेत्रों के विनियमन बनाने की राष्ट्रपति की शक्ति की बात की गई है यूटीज़ में ही, ठीक है। 241 में संघ राज्य क्षेत्रों के लिए उच्च न्यायालय की बात की गई है, और 242 निरसन की बात की गई है। ये पढ़ लीजिएगा क्योंकि थोड़ा सा ये अभी आगे का है ना, काफ़ी आगे का है, ढाई सौ के आसपास का है, तो शायद याद होना हो। ये आ जाइए, महान्यायवादी किसमें है, सेवेंटी सिक्स में है, ठीक। और वन फोर्टी एट में क्या है, कैग है, पचहत्तर एक में ये हो गया, और सर्वोच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार एक सौ इकतीस में है। देख लीजिए एक बार, छिहत्तर महान्यायवादी, एक सौ अड़तालीस कैग, पचहत्तर एक केंद्रीय मंत्रियों की नियुक्ति और एक, एक सौ इकतीस सर्वोच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार।
विधि के समक्ष समानता की बात कर दी गई, चौदह में की गई है भाई, ठीक है। कार्य करने का अधिकार है, देखिए दो चीज़ें हैं, एक तो कार्य करने का अधिकार है और दूसरा परिस्थिति भी ठीक हो, ठीक है। तो इकतालीस और बयालीस, तो कार्य करने का कार्य करने का अधिकार इकतालीस में और सही परिस्थितियाँ हों उसके लिए बयालीस है, ठीक। और पैंतालीस में क्या है, शैशव पूर्व देखभाल या छः वर्ष से कम आयु के बच्चों के लिए शिक्षा की व्यवस्था की बात की गई है, किसमें, फोर्टी फाइव में, ठीक है। तो ये कह रहा है कि बच्चों के लिए मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा तो वैसे तो डीपीएसपी में थी फोर्टी फाइव में, लेकिन एट्टी सिक्स में संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा इसे एक अनुच्छेद 21 क में डाल दिया गया। और पैंतालीस में भी इसमें क्या किया, थोड़ा संशोधन करके शैशव पूर्व जो देखभाल और छः वर्ष से कम आयु के बच्चों के लिए कर दिया गया शिक्षा की व्यवस्था वो है, ठीक है। आखिरी क्वेश्चन इसका, कौन सा सुमेलित नहीं है? मैंने इसको कैसे याद किया है, मैंने इंडिया का मैप लिया है, ठीक है, इंडिया का मैप लिया है और उसमें जो भी जहाँ पे भी राज्य हैं वहाँ पे उनकी जगह पे ये अनुच्छेद लिख दिए हैं, तो वो ये भी ये भी याद हो जाएगा कि कौन से राज्य के बगल में कौन से राज्य हैं, ये याद हो जाएगा। और साथ में क्योंकि पूर्वोत्तर वाले ही ज़्यादातर हैं, वैसे तो सबके याद कर लेंगे तो अच्छा ही है, क्रम किसी का भी लगाने का कभी भी दे देता है, ठीक है। और इसके साथ साथ 371 जैसे दिया है 371 का, तो ये भी लिख लें कि कौन सा संविधान संशोधन लगा है और कौन सा ईयर में बना है, ठीक है। ये सारा एक ही मैप में कर लें और वो मतलब वो होमवर्क कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। भाग 21 में क्या है, अस्थायी, संक्रमणकालीन और विशेष उपबंध के बारे में बात की गई है। 317 में महाराष्ट्र और गुजरात, देखिए महाराष्ट्र गुजरात पड़ोसी हैं, ठीक है। जैसे ये है भारत, तो गुजरात यहाँ पे है तो भारत यहाँ, वो महाराष्ट्र यहाँ पे है, तो 371 लग गया यहाँ पे। नागालैंड यहाँ कहीं आता है, नागालैंड यहाँ कहीं आता है, ठीक है, तो वह क से रिलेट हो गया। उसके नी, इसके जस्ट बगल में इधर साइड असम आता है तो वह ख से रिलेट कर, कर दिया, ठीक है। मणिपुर, मणिपुर यहीं पे है, ठीक है, तो वो ग से कर दिया। ऐसे चार्ट में बनाएंगे तो ही याद होगा, ठीक है। और घ आंध्र प्रदेश में है, तो 371 घ आंध्र प्रदेश में दो लगते हैं, एक घ लगता है और एक अंगा लगता है। तो घ में आंध्र प्रदेश में क्या है, आंध्र प्रदेश में, सॉरी, आंध्र प्रदेश में अंगा और घ लगता है। तो अंगा में क्या है, केंद्रीय विश्वविद्यालय की बात की गई है। च सिक्किम से रिलेटेड है, छ मिजोरम से रिलेटेड है, अरुणाचल प्रदेश ज से रिलेटेड है, झ गोवा से, गोवा से रिलेटेड है। गोवा में झींगा ज़्यादा ज़्यादा खाया जाता है तो मैंने इसको याद किया है झ, गोवा। गोवा में क्या कहा जाता है, झींगा, ठीक है। कर्नाटक में ये वर्ड मुझे जो इया वर्ड है, जो इया वो है अक्ष, वो क्या बोलेंगे इसको, वर्ण, ये जो है वो कर्नाटक जैसा ही मुझे मिलता जुलता सा लगता है। ट को उलट देंगे तो कुछ ऐसा ही बन जाएगा ट, ठीक है, ट ऐसे।
मतलब कुछ भी करके ऐसे बना लीजिए, ठीक है। एक एक मैप बनाइए, बहुत ईजिली याद हो जाएगा ये, ठीक है। यहाँ पे हमारा वाला चैप्टर कंप्लीट हो गया है, ठीक है। और नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर। Thank you.